हमने mutual fund के बारे में काफ़ी कुछ जाना, उसके बाद हम चाहते हैं हमने mutual fund की अपनी स्कीम सेलेक्ट कर ली। अब हम चाहते हैं कि हमको उस mutual fund को लेना है, तो आखिर हम वो mutual fund को ऑनलाइन डायरेक्टली खुद से कैसे लें, क्योंकि हम नहीं चाहते कि हम भैया फीस दे डिस्ट्रीब्यूटर को, ब्रोकर को। जब तक हम 10 साल तक mutual fund लें तो वो 10 साल तक आपसे फ़ीस लेते ही रहेंगे, कमीशन उनको मिलते रहेगा। तो हम वो सब नहीं चाहते। हम चाहते हैं कि हम डायरेक्टली खुद से अपना mutual fund मैनेज करें और हम यहाँ पर खुद से mutual fund को कैसे खरीदें। तो उसके लिए तो सबसे पहले आपको यहाँ पर वेबसाइट में आना पड़ेगा A M F I India dot com. ये है association of mutual funds of India. सारे ए एम सीज इसमें आपको मिल जाएगी, फोर्टी टू के फोर्टी टू ए एम सीज हैं, वो सब आपको यहाँ पर सीधा सीधा मिल जाएगा। आप टीवी में ऐड भी देखते होगे ये mutual fund सही है का, तो ये वही वेबसाइट है। आपको ये वेबसाइट में सिंपली पहले आ जाना है। अब यहाँ पर समझते हैं हम mutual fund के बारे में। तो सबसे पहले इसको बैंक से हम एक रिलेट करके देखते हैं। आपको जैसे बैंक में अकाउंट खुलाना रहता है तो आप सर्च करते हैं अलग अलग बैंक, एसबीआई बैंक हो गया, एचडीएफसी बैंक हो गया, आईसीआईसीआई बैंक हो गया, एक्सिस बैंक हो गया, उसके बारे में आप सर्च करते हैं। फिर आप फाइनली डिसाइड करते हैं कि यार मेरे को ये बैंक में अकाउंट खुलाना है या फिर मेरे को वो बैंक में अकाउंट खुलाना है। वैसे ही आप mutual fund में क्या करते हैं कि सर्च करते हैं mutual fund को, अलग-अलग mutual funds को सर्च करते हैं। एसबीआई के mutual fund को सेलेक्ट करते हैं, जैसे एसबीआई ब्लू चिप हो गया, एचडीएफसी के सेलेक्ट करते हैं, एचडीएफसी बैलेंस फंड हो गया, आईसीआईसीआई वैल्यू डिस्कवरी फंड हो गया। ऐसे ही आप mutual fund में भी अलग-अलग फंड को देखते हैं कि कौन सा फंड अच्छा है, फिर आप एक फंड को सेलेक्ट करते हैं। अब आप जैसे बैंक को सेलेक्ट कर लिया, फिर आप वहाँ पर खाता खुलाने के लिए क्या करते हैं, आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स लेते हैं और वो बैंक में आप पहुँच जाते हैं अपना खाता खुलाने के लिए। वैसे ही mutual funds में आपको क्या है, जैसे आपने यहाँ पर फंड सेलेक्ट कर लिया, जैसे एसबीआई का फंड सेलेक्ट किया, कोई भी फंड एसबीआई का, चाहे वो मैग्नम ग्लोबल फंड हो, चाहे एसबीआई का ब्लू चिप फंड हो, तो आपको क्या करना है, जैसे आप वहाँ पर बैंक में खाता खुलाने जाते हैं वैसे ही आप यहाँ पर AMC यानी कि एसेट मैनेजमेंट कंपनी में खाता खुलाने जाते हैं, उनकी एसेट मैनेजमेंट कंपनी की। ऐसे ही अगर आपको एचडीएफसी का कोई फंड पसंद आ गया तो आप क्या करेंगे, एचडीएफसी के asset management company, HDFC fund, वहां पर जाएंगे खाता खुलाने अपना mutual fund में। वैसे ही आप बैंक में भी करते हैं। अब उसके बाद बैंक में आप जैसे जाते हैं खाता खुलाने, तो बैंक में आपको फॉर्म वॉर्म के बाद फिलअप कराने के बाद पूरा क्या मिलता है, आपको मिल जाता है एक अकाउंट नंबर, जिसमें आप अपनी लेन देन वहां पर करते हैं। वैसे ही mutual fund में आप जाते हैं, पूरा फॉर्म वॉर्म डॉक्यूमेंट सबमिट कर देते हैं वहां पर AMC में, उसके यानी कि उसके बैंक में, आप ऐसा समझ लो एग्जांपल, उसके बैंक में जाके आप पूरा वहाँ पर सबमिट करते हैं तो आपको वहाँ पर मिल जाता है एक फोलियो नंबर। तो आप उस फोलियो नंबर को दोस्तों उस बैंक के अकाउंट नंबर से ही रिलेट करके देखो, जैसा आपका अकाउंट नंबर रहता है उसी में आपका लेन देन होता है, वैसे ही आपका फोलियो नंबर रहता है, उसी फोलियो नंबर पे आपका यहाँ पर पूरा mutual funds का लेन देन होगा, जो भी आप खरीदोगे बेचोगे सब वहाँ से पता चलेगा। तो अब यहाँ पर आता है कि आपको अलग अलग यहाँ पर आपको बैंक तो इसलिए मिल जाते हैं, mutual funds में थोड़ा कम रहता है तो मिलना मुश्किल रहता है। और आप ऑनलाइन चाहते हो कि हमको ऑनलाइन खुलाना है तो अब ऑनलाइन कैसे किया जाए, तो ऑनलाइन के लिए आपको यहाँ पर ये वेबसाइट में आना है। उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन उठता है कि भाई मेरे को एसबीआई का एक फ़ंड पसंद आ गया या आईसीआईसीआई का बैलेंस फंड पसंद आ गया, आप उसको लेना है तो उसकी वेबसाइट कैसे पता की जाए। तो आप गूगल में इधर उधर सर्च करते हो, अगर गलत वेबसाइट में पहुँच गए तो फिर मुश्किल होता है। तो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट में आपको पता करना है तो फिर कैसे करना है, या फिर कोई और फंड आपको पसंद है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको कैसे पता करना है। तो यहाँ पर association of mutual funds in India में आपको आना है। उसके बाद ये देखिए आपको सीधा सीधा दिख रहा होगा इन्वेस्टर कॉर्नर, यहाँ पर लिखा है click here to know more. यहाँ पर mutual fund सही है, ये डिस्ट्रीब्यूटर कॉर्नर, इसका तो खैर काम ही नहीं रहता है। यहाँ पर रिसर्च एंड इन्फॉर्मेशन, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, सिंपली इन्वेस्टर कॉर्नर में आना है। जैसे ही आप इन्वेस्टर कॉर्नर में आओगे ये ऐसा खुल जाएगा भाई कि नॉलेज सेंटर की mutual fund क्या है, हिस्ट्री क्या है, ऐसा क्या है। यहाँ पर इन्वेस्टर सेंटर, ये ऑनलाइन सेंटर, ये इन्वेस्टर अवेयरनेस प्रोग्राम, इनके प्रोग्राम होते रहते हैं, आपकी सिटी में होते हैं, आप अगर जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं। और ये है ऑनलाइन सेंटर, तो आपको क्या करना है भाई, ऑनलाइन फंड लेना है मेरे को, तो ऑनलाइन सेंटर में यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर ऑनलाइन सेंटर में क्लिक करोगे उसके बाद ये देखिए लोकेट एन AMC ब्रांच, आप अपने सिटी का AMC ब्रांच खोज सकते हैं easily. Invest online in mutual fund, invest आप ऑनलाइन कर सकते हैं। लोकेट mutual fund distributor, आप यहाँ पर mutual fund distributor को भी देख सकते हैं अपने सिटी में। खैर ये तो अब यहाँ पर हमको ऑनलाइन करना है तो उनकी तो बात ही नहीं की जाती। तो यहाँ पर आपको ऑनलाइन करना है तो यहाँ पर invest online in mutual fund भी मेरे को तो ऑनलाइन करना है। जैसे ही आप invest online in mutual fund में करेंगे तो यहाँ पर आपको यहाँ पर अलग अलग AMC का लोगो आ जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान से पढ़िए, लिखा है click on the logo to go to the respective AMC website. जैसे ही आप इनके लोगो पे क्लिक करेंगे इनका ऑफिशियल वेबसाइट आपको खुल जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर क्या पता चल गया, किसी भी mutual fund को परचेस करना है तो उसकी वेबसाइट कैसे खोजनी है ये सिंपली आपको पता चल गया। इसके साथ साथ आपको क्या पता चला कि हमको कैसे जाना है यहाँ तक। तो सारे के सारे यहाँ पर AMCs आपको मिल जाएगी। ये अल्फ़ाबेटिकल है, A B C D E। तो देखिए एक्सिस से शुरू है, DSP है, सारे सारे मेन आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको बिरला दिख जाएगा, ये देखिए बिरला। इसके बाद यहाँ पर फ्रैंकलिन, HDFC, ICICI, सारे के सारे आपको ईजिली दिख जाएंगे। कोटक, उसके बाद मोतीलाल ओसवाल, यहाँ पर रिलायंस, SBI mutual fund. अब जैसे हमारा ऑब्जेक्टिव था शुरू में कि जैसे मेरे को एक फ़ंड पसंद आ गया SBI का, SBI blue chip fund, तो वो फंड को मैं कैसे परचेस करूँ, तो आपको यहाँ तक आना है। उसके बाद SBI की ऑफिशियल AMC पता करना है। ये है SBI की ऑफिशियल AMC। इस ऑफिशियल AMC में आपको सिंपली यहाँ पर आकर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, ये देखिए तो ये इनका ऑफिशियल AMC यहाँ पर खुल गया। अब यहाँ पर क्या करना है आपको, जैसे SBI का ब्लू चिप फंड लेना है तो खैर ये आप अपन association of mutual fund in India में वापस चलते हैं। इसके साथ साथ जैसे आपको यहाँ पर ICICI balance fund पसंद आ गया तो आप क्या करोगे, यहाँ पर आओगे एक्सिस में देखोगे भाई ICICI का AMC कहाँ है, लोगो ये रहा ICICI prudential mutual fund. सिर्फ एक क्लिक करोगे ये इनका भी यहाँ पर ICICI mutual fund का यहाँ पर खुल गया। अब इसके साथ साथ आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर association of mutual funds in India की वेबसाइट से यहाँ पर देखिए लोकेट एन AMC branch लिखा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आपको यहाँ पर जैसे पसंद आया है ICICI या फिर SBI का ब्लू चिप, SBI का ही देखते हैं, SBI blue chip fund. तो यहाँ पर आप क्या करोगे, सेलेक्ट AMC। तो कौन सी AMC है भाई, SBI की AMC, ये रही SBI fund management private limited. तो ये उनकी वेबसाइट है। अब उसके बाद आप क्या करोगे, सेलेक्ट सिटी। अब यहाँ पर कोई भी सिटी आप अपना देख लो कि आपकी सिटी कहाँ पे है, यहाँ पे पूरी सिटी आपको दिख जाएगी। अब यहाँ पर हम यहाँ पर कोई भी सेलेक्ट कर लेते हैं, न्यू दिल्ली सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर गो कर देते हैं। तो ये देखिए, ये यहाँ पर बता दिया कि भाई न्यू दिल्ली में कि SBI का AMC कहाँ पे है। अगर आप ऑनलाइन नहीं चाहते हो, आप अगर फिजिकली चाहते हो, ऑफलाइन चाहते हो, तो आपको यहाँ पर डायरेक्टली जाना पड़ेगा। ये उनका फ़ोन नंबर भी नीचे दिया रहता है, आप उनसे फ़ोन करके और डिटेल में एड्रेस पूछ सकते हैं अगर आपको नहीं मिलता है तो। मैं तो ऐसे ही यहाँ पर खोजा था जब मैं पहली बार ले रहा था तो। अब फिर यहाँ पर आपको ये ICICI का हमने खोला था, उसके पहले हमने SBI का खोला था। अब आप यहाँ तक तो पहुँच गए, आपको ऑफिशियल एड्रेस मिल गया, आपको ऑफिशियल जगह पता चल गया कहाँ से mutual fund लेना है। अब क्या किया जाए, अब हमको तो फंड लेना है ना, तो अब यहाँ पर आपको फंड लेने के लिए सिंपली साइन इन कर देना है, चाहे आप गूगल से करो, Facebook से करो, कुछ भी करो। आप यहाँ पर अपना एक यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट कर लो, फिर आप एलिजिबल हो जाओगे किसी भी mutual fund, SBI के कोई भी mutual fund को लेने के लिए। आपको एक फोलियो नंबर यहाँ पर मिल जाएगा सिंपली। और आपको हाँ mutual fund लेने से पहले KYC कराना है, तो उसका प्रोसीजर हमारे जो वो वीडियो में है कि पहली बार mutual fund कैसे खरीदें, उसका मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से देख लीजिएगा। उसके बाद आपको अगर यहाँ पर भी कोई भी प्रॉब्लम आती है, जैसे मेरे को शुरू में प्रॉब्लम आई थी, तो कोई भी आपको प्रॉब्लम आती है तो आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर SBI का वेबसाइट में नीचे देखिए आपको ये टोल फ्री नंबर दिख जाएगा। तो इनके जो कस्टमर सपोर्ट रहता है वो ऐसा नहीं है कि आपको 10 मिनट 15 मिनट बाद फ़ोन उठा रहे हैं, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहता है, तुरंत यहाँ पर उनका फ़ोन लगता है और आपको पूरा हेल्प करते हैं वो। तो ये ये फ़ोन नंबर आपको दिख रहा होगा, ये फ़ोन नंबर पे, टोल फ्री नंबर पे आप उनके कॉल कीजिए, उनको बताइए कि मेरे को ये फ़ंड ख़रीदना है, और ये ज़रूर बताइए मेरे को डायरेक्टली ख़रीदना है, मैं खुद से ख़रीद रहा हूँ।
और कैसे प्रोसेस करना है, कैसे रजिस्टर करना है, तो वो सब आपको step by step बता देंगे। आपको सिर्फ अपने सिस्टम में बैठे रहना है, वो आपको step by step guide करेंगे। इसके साथ ये आईसीआईसीआई का है, जैसे अब यहाँ पर बोल रहा है एग्जिस्टिंग यूज़र या फिर first time user activate now, तो आप एक्टिवेट कर दीजिए, सिंपली यहाँ पर हो जाएगा। अगर नहीं होता, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो ये देखिए यहाँ पर भी ऊपर में आपको एक टोल फ्री नंबर दिख रहा है आईसीआईसीआई का, यहाँ पे आप फ़ोन करिए, उनसे बोलिए कि मेरे को अकाउंट खुलाना है, मेरे को यहाँ पर mutual fund लेना है आपका, मेरे को ये फंड पसंद है, मैं डायरेक्टली परचेस यहाँ पर करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँ। तो वो आपको पूरा step by step बताएंगे कि आप यहाँ पर ऐसा भरिए, यहाँ पर आप ये सबमिट करिए, यहाँ पर आप ये भरिए, आप बिल्कुल ऑनलाइन हो जाएगा आपका ऑनलाइन mutual fund यहाँ पर खुल जाएगा। उसके बाद आप, आई, आपको एक यूज़र आईडी पासवर्ड मिल जाएगी। उसके बाद आप कोई भी आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल फंड का यहाँ पर mutual fund ले सकते हैं ऑनलाइन, वो भी आप खुद से लेंगे, जो भी आपको करना होगा रिडीम सब कुछ आपका ऑनलाइन रहेगा, कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दोस्तों ये तो था वीडियो कि आप कैसे ऑनलाइन mutual fund अपना खुद से यहाँ पर रिसर्च कर सकते हैं, खुद के AMC उनके ऑफिशियल पता कर सकते हैं और उनके AMC से खुद से कैसे mutual fund खरीद सकते हैं। अब यहाँ पर ये तो सारे mutual funds की ऑनलाइन की बात हो गई। अब आपको अभी भी कोई भी प्रॉब्लम है तो मैं कोशिश करूंगा इनके ऑफिशियल AMCs का, जैसे आईसीआईसीआई हो गया, एसबीआई हो गया, एचडीएफसी हो गया, जो मेन मेन फंड है उनमें step by step video बनाने का कि कैसे आपको mutual fund purchase करना है। अगर आपको अभी इसमें भी कोई भी प्रॉब्लम आती है तो अगर उनके यहाँ पर, हालांकि उनके कस्टमर सपोर्ट रहता है, वो पूरा आपको गाइड करके बता देंगे। इसके साथ साथ ये तो सिर्फ एक पार्ट हो गया। अब दूसरा पार्ट होता है कि भाई मेरे को अलग-अलग AMCs के फंड लेने हैं और मेरे को एक ही जगह फंड लेना है, तो क्या किया जाए। अब आपको अलग-अलग AMC के फंड चाहिए, आपको और एक ही जगह चाहिए, तो इसके लिए दोस्तों ऑप्शन रहता है, वो रहता है कैंप्स का, जो कि होते हैं आर एन टी ए यानी रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफ़र एजेंट। और यहाँ पर एक और ऑप्शन मैं आपको बताता हूँ, वो है mutual fund यूटिलिटी का। यहाँ से भी आप अलग-अलग AMCs के फंड एक जगह पर खरीद सकते हैं। तो ये जो कैंप्स और म्यूचुअल, mutual fund यूटिलिटी क्या है, इसके ऊपर एक वीडियो जल्द ही आएगा, कोशिश करूंगा। और कैंप्स और mutual fund यूटिलिटी से कैसे आपको mutual fund online खुद से यहाँ पर परचेस करना है, उसके ऊपर भी जल्दी वीडियो आएगा। तो अगर आपने हमारे चैनल को यहाँ पर SUBSCRIBE नहीं किया है तो आप SUBSCRIBE कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी कमाल के वीडियोज़ अभी और आने बाकी हैं।
तो उम्मीद है दोस्तों आपको यहाँ पर वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को यहाँ पर लाइक कर दीजिए। अगर अभी भी मन में थोड़ा सा भी कंफ्यूजन है तो आप नीचे हमको कमेंट करके बता सकते हैं। इसके साथ साथ आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि आज भी लोग यहाँ पर काफ़ी कंफ्यूज है कि mutual fund को कैसे परचेस करना है खुद से डायरेक्टली ऑनलाइन, बिना किसी डिस्ट्रीब्यूटर, बिना किसी एजेंट के थ्रू, कौन सी वेबसाइट में जाना है, ऑफिशियल वेबसाइट को कैसे ढूंढना है, तो ये सब पता चल जाएगा यहाँ पर इस वीडियो से। तो आप यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है, हमारे चैनल को ज़रूर से SUBSCRIBE कर लीजिएगा, क्योंकि हम mutual fund और Banking से रिलेटेड वीडियोज़ यहाँ पर लेकर आते रहते हैं। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे हमारे नेक्स्ट वीडियो में।